पहले iPhone में Lock Screen पे आपको दो ही shortcuts देखने को मिलते थे, एक camera का, दूसरा flashlight का। लेकिन iOS 18 के अपडेट के साथ आप लोग इन दोनों shortcuts को चेंज कर सकते हो और इसके जगह पे आप लोग कोई और भी shortcut रख सकते हो। तो Lock Screen Shotcut को बदलना बहुत ही ज़्यादा आसान है। आपको सिंपली अपने Lock Screen पे टैप एंड होल्ड करना है, फिर यहाँ से कस्टमाइज पे क्लिक करना है एंड Lock Screen पे टैप करना है और यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा ये माइनस का। तो आप लोगों को एक बार यहाँ पे माइनस मतलब कि रिमूव पे क्लिक करना है, तो ये camera का आइकन आप लोग देख सकते हो ये हट गया है। और अब यहाँ पे आपको प्लस का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा और यहाँ पे आपको अब बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलते हैं। तो आप लोग इनमें से कोई भी चूज कर सकते हो जो कि आपका Lock Screen Shotcut बन जाएगा। और आप लोग देख सकते हो आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। कैलकुलेटर है, अलार्म है, डार्क मोड है, रिकॉग्नाइज म्यूजिक है, camera है, स्कैन कोड है, एयरप्लेन मोड है, हॉटस्पॉट है, सब कुछ आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो इसमें से जो भी shortcut आपके काम का है आप लोग उसे होम स्क्रीन पे रख सकते हो। तो आप लोग यहाँ पे अपने दोनों shortcuts को चेंज कर सकते हो बहुत ही आसानी से। और आप लोग आराम से जो भी आपका सबसे काम का shortcut है जिसे आप लोग सबसे ज़्यादा यूज़ करते हो वो आप लोग Lock Screen पे रख सकते हो। अगर ये वीडियो काम के लिए तो वीडियो को लाइक करना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ऐसे ऐसे और भी कमाल के वीडियोज़ के लिए। और iOS 18 पे मैंने और भी वीडियोज़ बनाया है तो जाके उन सभी को भी चेकआउट कर लेना। Thanks for watching.